जैहिन साथियों स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल बिग जोस में साथियों मिद करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे तो साथियों आज की इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं भारत के प्रमुक बंदरगाह से समंधित महत्तपुर के बारे में जो की बार-बार परिचाओं में पूछे जाते हैं तो साथियों इस वीडियो लेक्चर में दिये गए सभी प्रश्ण एक्जाम ओर्येंटेड और सेलेक्टिव हैं इसलिए सभी प्रश्णों को ध्यान से देखिएगा तो आईए देखते हैं जैसे हमारा पहला प्रश्ण हो जाता है कि भारत में कितने प्रमुख बंदरगाह हैं भारत में टोटल प्रमुख बंदरगाह की बातकरें तो हमारे तेरह हो जाते हैं याद्यर रखेंगा नेक्स्ट हमारा है देश के पुराना कृत्तिन बंदरगाह देखी important है देश का सबसे पूराना भी है उपर से artificial है इसलिए हमारा important हो जाता है तो इसे हमारा answer हो जाएगा option C बंदरगाह जो कि कहां पे स्तित है गोवा में तो साथियों देखिए जोएकि बंदरगाह के साथ साथ वो किस राज में स्तित है यह भी यहाँ पे दिया हुआ है आपकी बेहतर जानकारी के लिए तो याद रखिएगा next हमारा हो जाता है देश का सबसे गहरा बंदरगाह कौन इसतित है तो याद रखिएगा बिसाका पट्रनम मंदरगाह कहां पिस्तित है आंध्परदेश में नेक्ष्ट हमारा कॉस्चन हो जाता है भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सÁ है देखिए सबसे बड़ा बंदरगाह पूछा है यह वीसलिया हुआ को लिएगा बार ब बंदरगाह को मतर से पतन काते हैं काफी important question है और ये भी बारपर exam में पूछा जाता है तो किस बंदरगाह को जो की मतर से पतन काते हैं तो हमारा जो की चिन्नई बंदरगाह को मतर से पतन भी काते हैं जो कि तमिल नाडू राज में इस्थित है नेक्स्ट हमारा हो जाता है पारा दीब बंदरगा किस राज में इस्थित है देखिए ये पारा दीब बंदरगा का नाम दिया हुआ है और पूछ रहा है कि किस राज में इस्थित है तो पारा दीब बंदरगा हमारा जोए कि ओडिसा में इस्थित है याद रखिएगा next हमारा हो जाता है कोचिन बंदरगा किस राज में इस्थित है देखिए ये भी बंदरगा का नाम दिया हुगा है और किस राज में इस्थित है ये पूछ रहा है तो कोचिन बंदरगा जो एके मारा केरल में इस्थित है याद रखिएगा नेक्स्ट हमारा हो जाता है कोलकाता हल्दिया बंदरगा किस नदी पर इस्थित है काफी ये इंपोर्टेंट है इस्टो एक्सडार मार्क कर लिजेगा तो ये इस्थित है होगली नदी पर किस पर होगली नदी पर कोलकाता हल्दिया बंदरगा इस्थित है नेक्स्ट हमारा हो जाता है इन्नोर बंदरगा किस राज में स्तित है देखिए ये भी बंदरगा का नाम दिया हुआ है और राज पूछ रहा है तो इन्नोर बंदरगा हमार कहां पिस्तित है तमिल नाडू राज में कहां पिस्तित है तमिल नाडू राज में नेक्स्ट हमारा होता है चिन्नाई बंदरगा का सहायक बंदरगा कौन सा है most important है note कर लिजेगा तो इन्नुर बंदरगा जो कि तमिल नाडू राज में स्तित है चिन्नाई बंदरगा का सहायक बंदरगा है तो देखिए ये विया दखेगा इन्नुरबंदरगा कहां पे इस्तित है तमिल्नाडु में और ये जोगी चिन्नई बंदरगा का सहायक बंदरगा भी है नेक्स्ट हमारा होता है नियु मंगलोर बंदरगा किस राज़ में इस्तित है काफी important है तो निव्मंगलोरा बंदरगा जो है कि हमारा करनाटक राज में इस्थित है याद रखेएगा next हमारा होजाता है पोर्ट बलेयर बंदरगा कहाँ पे इस्तित है तो अंडमान निकुबार दीब समूभ़ जो है कि पोर्ट बलेयर बंदरगा इस्तित है यह काफी important question है तो साथियों इस वीडियो में दिये गए सभी प्रश्न exam oriented है जो की exam में पूछे जाते हैं तो वीडियो को इन तक जोड़ देखेगा यदि आप कोई भी exam देने जा रहे हैं तो इस वीडियो को देखकर के जाएगा एक सिदू गुद्धन बंदरगा से आएगा वो जरूर आपको मिल जाएगा तो next हमारा question होता है भारत का सबसे बड़ा किरित्रिम बंदरगा कौन सा है भारत का सबसे बड़ा किरित्रिम बंदरगा हमारा कौन सा होता है जोहर लाल नेहरू बंदरगा जो की भारत का सबसे बड़ा है और किरित्रिम बंदरगा है तो या तिकरीन तमिल नाडश को आप ठूक से याद कर सकते हैं तो थीकरीन घूल नाडश को नेट्स हमारा हो तो कुलकाता बंदरगा हमारा राइट अंसर हो जाएगा नेक्स्ट हमारा होता है देश का सबसे बड़ा किरित्रिम बंदरगा कौन सा है काफी ये भी important question है तो देश का सबसे बड़ा किरित्रिम बंदरगा हमारा होता है नहावा सेवा बंदरगाह जो की नवी मुम्मी में इस्थित है Next हमारा हो जाता है किस बंदरगाह को औरप सागर की रानी के रूप में जाना जाता है Most important है इसको जरूर नोट कर लिजेगा औरप सागर की रानी के रूप में किसे जाना जाता है Next हमारा होता है कौन सागर कार्गो हेंडलिंग के मामले में भारत में परतम अस्थान पर है जो के कहां पे इस्थित है गुजरात राज में इस्थित है जो की कारगो हैंडिलिंग के मामले भारत में पर्थमा स्थान पर है याद रखिएगा नेक्ष्ट हमाता है भारत का सबसे नया बंदरगा कौन सा है तो पोर्ट विलियर बंदरगा जो की भारत का सबसे नया बंदरगा हमारा हो जाता है नेक्स्ट अगर बात करें भारत में कुल कितने बंदरगा है तो भारत में जब टोटल पुछेगा तो 224 बंदरगा जो की संपूर भारत में इस्थित है नेक्स्ट हमारा हो जाता है निमलिखित में से कौन सा एक भूमी बंदर बंदरगा है बात किया है कि भूमी बंद और बंदरगा है तो हमारा बिसाखा पत्रम राइट अंसर हो जाएगा नेक्स्ट हमारा हो जाता है निमलिखित में से कौन सा एक भोमी बंद बंदरगा है देखे कोस्टन को दो बार रिपीट कर दिया है इसमें हमारा राइटांसर आप्शन ए हो जाएगा नेक्स्ट हमारा है निमलिखित में से किस राज में दो से अधिक परमुक बंदरगा है उन्चारों में से किस राज में जो है कि दो से अधिक परमुक बंदरगा है तो इसमरा राइटांसवर ओप्शन D हो जाएगा तमिल नाडु में तमिल नाडु मुझे है कि दो से जथिक परमुक बंदरगा है नेक्स्ट हमारा हो जाता है भारत में निमलिखित बंदरगा हो में से किसका नाम बदल कर दीन द्याल बंदरगा रखा गया है देखिए नाम बदला गया है इसलिए ये इंपोर्टेंट हो जाता है एक्जाम पॉइंट आफ ब्यू से तो इसमरा राइटांसवर ओप्शन D हो जाएगा कांडला बंदरगा का नाम बदल कर जो की दीन द्याल बंदरगा रखा गया है नेक्स्ट हमारा हो जाता है निम लिखित में से कौन सा बंदरगा पूर्वी तटपर एक परमुख बंदरगा है काफी इंपोर्टेंट कोशन है तो इसमरा राइटांसवर आप्शन C हो जाएगा हल दिया तो साथियो यह रहे आपके भारत में इस्तित परमुख बंदरगा जो कि बार-बार परिच्छाओं में पूछे जाते हैं चाहे वो उत्तरप्रदेश पूलिस का एक्जाम हो या फिर S.S.C. का एक्जाम हो या भी बैंकिंग का एक्जाम हो यदि भारत के बंदरगा से रिडिटेर कोशन आएगा तो इससे बाहर कोई कोशन नहीं आएगा और लर्न हो गया होंगे तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएगा और चैनल पर नए हैं तो सस्क्राइब जरूर कर लिएगा